हमारी संस्कृति, हमारी पहचान, यज्ञ, योग, आयुर्वेद सदा रहे हमारे साथ। भारत के प्राचीन ग्रंथों एवं आधुनिक विज्ञान का दिव्य संगम, यज्ञ-महिमा। भारतीय संस्कृति में यज्ञ, योग एवं आयुर्वेद जैसी अमूल्य विद्याएँ हैं, जिसका मूल है वेद। इतिहास की ओर दृष्टि डालें तो भगवान राम, भगवान कृष्ण से लेकर राजा महाराजाओं, ग्रामवासियों व अरण्यवासी ऋषियों की कुटियों तक नित्य व नैमित्तिक यज्ञों का प्रचलन देखने को मिलता है।
जो हम लिक्विड चीज़ लेते हैं जिसमें जल है, जूस है, दूध है, तो ये हम कितने बार लेते हैं पूरे समय में, तो उसको हम डबल कर दें, तीन को हम छः, सात, आठ, दस बार तक लेते हैं। लेकिन जो वायु है वो हम कितने बार लेते हैं पूरे समय में, तो हम पूरे समय में हम 24 घंटा हम वायु को लेते हैं, सोते बैठते उठते जागते कुछ भी हम कर रहे हो, अपने आप ये स्वाभाविक रूप से श्वसन की प्रक्रिया चल रही है। तो सबसे अधिक आवश्यकता किसकी है, तो वायु की है। और उस वायु को हम प्रतिदिन प्रदूषित करते जा रहे हैं। अलग-अलग आप देख रहे हैं पावर प्लांट्स लगे हुए हैं, व्हीकल्स चल रहे हैं, अलग-अलग फैक्ट्रियां चल रही है, ऊपर चारों ओर जो सैटेलाइट लगे हुए उसके कारण से रेडिएशन उत्पन्न हो रहे हैं। हम मोबाइल प्रयोग कर रहे हैं, घर में जो अपने आपके लैपटॉप है, अलग जो इलेक्ट्रिक सामान है उससे निरंतर रेडिएशन निकल रहे हैं और उसी वातावरण में हम 24 घंटे रह रहे हैं, श्वास ले रहे हैं और वो हमारे श्वास के माध्यम से, हमारी स्किन के माध्यम से जाकर हमारे जो शरीर के जो स्ट्रक्चर है उसको वो डिस्टर्ब कर रहे हैं। हमारे शरीर में जो हार्मोन्स है, जो पिट्यूटरी ग्लैंड है, पिनियल ग्लैंड है, या मस्तिष्क में और जितने भी नर्वस सिस्टम है वो सबको डिस्टर्ब कर रहे हैं। उसके कारण से आप देख रहे हैं चिड़चिड़ापन, पागलपन, स्ट्रेस, डिप्रेशन, तनाव, माइग्रेन की समस्या है, वर्टिगो, एंजाइटी, फोबिया की समस्या है, अल्जाइमर है, ऑटिज्म है, एपिलिप्सी भी अब अत्यधिक मात्रा में दिनों दिन बढ़ती जा रही है, पैरालिसिस की समस्या है। तो ये सारे मस्तिष्क संबंधी रोग हैं। फिर कैंसर भी है, चाहे वो बोन कैंसर हो, स्किन कैंसर हो, ब्रेन कैंसर हो, ब्लड कैंसर हो, हार्ट कैंसर हो, किसी भी प्रकार से, ब्रेस्ट कैंसर है। तो ये इतनी बीमारियां जो बढ़ती जा रही हैं, नई नई आती जा रही हैं, एडवांस अपडेट होते हुए, ये सब किसके कारण है? ये हमारे ही कारण से हैं कि हम उपयोग तो ले रहे हैं, हम विकास के नाम पर हम दिनों दिन विनाश कर रहे हैं।
तो इसका मूल कारण हम सभी हैं और इसके लिए हम कुछ नहीं कर रहे हैं, जिसके लिए हमको करना चाहिए, जिसकी सबसे अधिक आवश्यकता है। हम घर में अपने झाड़ू तो लगाते हैं, नीचे घर की सफाई तो करते हैं, लेकिन वातावरण की सफाई उस पर हम कभी भी झाड़ू नहीं लगाते। और जिस वातावरण में हम रह रहे हैं उसमें आप देख रहे हैं जो डस्ट है, पार्टिकल्स हैं, आपके कपड़ों से निकल रहे हैं, आपके घर की दीवारों से और अन्य जो इलेक्ट्रिक का सामान से उससे रेडिएशन निरंतर निकल रहे हैं, वो हमारे मस्तिष्क को, हमारे शरीर को पूर्ण रूप से प्रभावित कर रहे हैं। तो हमारे ऋषियों ने बताए कि यह जो यज्ञ है यह एक चिकित्सा पद्धति है, यह एक सैनिटाइजर है जिसके माध्यम से आप इस वातावरण को सैनिटाइज कर सकते हो, इसको आ, प्रक्षालन कर सकते हो, धुलाई कर सकते हो और शुद्ध बना सकते हो वस्त्रों की भांति धवल। तो यह जो यज्ञ है ये एक बहुत बड़ी एक चिकित्सा पद्धति है और इसी क्रम में इन्हीं सब रिसर्च को देखते हुए पतंजलि संस्थान के माध्यम से बहुत सारी ऐसे रोगानुसार सामग्रियां बनाई गई हैं, जिसमें वातेष्टि से लेकर अलग-अलग कर्कटेष्टि, मेधेष्टि, चर्मेष्टि, फिर पित्तेष्टि है, मधुष्टि है, ऐसे अलग-अलग रोगानुसार ये सामग्री बनाई गई हैं जिसके माध्यम से हम अपने रोगों को दूर कर सकते हैं। और जिनको जैसे स्किन की समस्या है तो उनको हम चर्मेष्टि देते हैं। उसमें जो अलग-अलग ये काल मेघ चिरायता है, नीम पत्र है, कुटज है, कुटकी है, इन सबको मिलाकर ये चर्मेष्टि हवन सामग्री बनाई गई है और उसी को ही हम ग्यारह आहुति इक्कीस आहुति से हवन कराते हैं। फिर उसी में बैठकर इस जैसे आप सामने देख रहे हैं ये धुआं, इस धुआं में हम उनको बिठाते हैं और शरीर में कहीं पर भी यदि स्किन की समस्या हो, सोराइसिस, एक्जिमा या इचिंग होती हो, तो ये गाढ़े गाढ़े जो धुआं, इस गाढ़े धुआं में आप इस प्रकार से अपने हाथों को, पैरों को अपने शरीर में लगने दें इस धुआं को। तो इसको पाँच से दस मिनट लेकर आप आधा घंटे तक यदि करते हैं तो इससे हमने पाया कि व्यक्ति सालों साल तक जिनकी बीमारी नहीं जाती है वो हमने सप्ताह से लेकर पंद्रह दिन, महीना दिन तक बड़े जो डिसीज़ है, इनकरेबल जो डिसीज़ है, उन पर हमने सफलतापूर्वक लाभ प्राप्त किए।
तो इस प्रकार से आप इसकी धुनी करें, उसी में प्राणायाम करें। और इसके लिए आपके पास यदि नीम तेल है या तिल तेल है तो वो आप सामग्री में मिला दो, उसी की धुनी करो। और इसकी जो एश है, भस्म है, राख है, जब हवन करते हैं तो उसके पश्चात अग्नि शांत हो जाने से जो एश राख बचती है उसको आप किसी बारीक कपड़े से छान लीजिए, छन्नी से। और जब छन जाए तो उस पाउडर को आप रख लो और पर लीटर 10 ग्राम की मात्रा में जिनको स्किन की समस्या हो या हाइपर एसिडिटी हो, गैस की समस्या हो, कॉन्स्टिपेशन हो, तो उनको पर लीटर 10 ग्राम वो जल में इस प्रकार से पाउडर है तो आप कपड़ छान कर सकते हैं, कपड़े में बांध दिए और रात में डुबा दिए। सुबह उस जल को आप खाली पेट सुबह शाम आप लीजिए। स्किन है तो आप उस जल से आप स्नान करें। साथ ही जिनको मैंने बताया एसिडिटी है तो वो इस प्रकार से जो भस्म है उसको पूरे समय जिनको हाइपर एसिडिटी हो तो सुबह से शाम तक वही उसी भस्म जल को वो पीते रहें, तो इससे अद्भुत जिनके शरीर बहुत ही एसिडिक बॉडी बन जाती है तो उनको एल्कलाइन बनाने के लिए पर लीटर 10 ग्राम बहुत ही अद्भुत इस यज्ञ का है। तो इस प्रकार से इस भस्म को आप उपयोग कर सकते हैं अपने शरीर में भी। कहीं पर यदि घाव है, खुजली है या स्वेलिंग है, सूजन आ गई है, तो आप थोड़ी सी भस्म ले लें, उसमें घी लगा दीजिए पेस्ट बनाकर। उसके पश्चात आप उसको लेपन कर कर रख दें आधा से एक घंटा, तो भी इसमें अद्भुत परिणाम आता है। उस भस्म के साथ आप एलोवेरा है उस जूस को भी आप थोड़े से गाढ़े गाढ़े लगाकर, तो इस प्रकार से आप ये भस्म का उपयोग ले सकते हैं जिनको स्किन की समस्या हो, गैस की समस्या हो। वैसे ही जिनके शरीर में गर्मी बढ़ जाती है, पित्त जिसको बोलते हैं, शरीर में हमेशा पसीना आना या चिलमिलाहट बना रहना या एसिडिटी के कारण से भी शरीर में गर्मी बनी रहती है, तो ऐसी स्थिति में एक तो मैंने भस्म बताया, साथ में पित्तेष्टि हवन सामग्री जिसमें श्वेत चंदन है और उसके साथ गुलाब पुष्प है, उस गुलाब पुष्प को भी आप इस प्रकार से धुनी करें और उसी में प्राणायाम करें। तो इस प्रकार से हमको प्रतिदिन करना है।
तो इसमें मैं बता रहा था कि जिनको अब साइनस की समस्या है, हम देखते हैं अत्यधिक मात्रा में साइनस की भी समस्या बढ़ती जा रही है, लोगों की जो नासिका छिद्र है वो बंद हो जाती है या हड्डियाँ बढ़ जाती हैं, तो ऐसी स्थिति में या कफ कोल्ड है, मौसम के अनुसार से सर्दी जुकाम या कफ बन जाता है अत्यधिक मात्रा में, तो उनके लिए ये कफेष्टि हवन सामग्री। तो कफेष्टि हवन सामग्री में आप ये घी है उसको 100 ग्राम यदि सामग्री है तो 50 ग्राम उसमें घी मिला दीजिए और उसी से आप हवन करें और उसी गाढ़े धुएँ को धीरे धीरे आप श्वास के माध्यम से आप ले, उसमें आप दिव्य धारा डाल दें, मुलेठी आप उसमें थोड़ी सी हल्दी है, फिर त्रिकटु चूर्ण है, सौंठ, काली मिर्च, पिप्पली है। ये अद्भुत होता है जिनको सर्दी जुकाम है। और हमने ये पाया योगा ग्राम में, ये अपने Yagyopathy, YagyaTherapy ट्रीटमेंट ये चल रहे हैं, जिसमें प्रतिदिन 300 की मात्रा में लोगों को हम ये ट्रीटमेंट देते हैं और इसका अद्भुत परिणाम आ रहे हैं अलग-अलग रोगानुसार। तो एक व्यापक रूप में ये काम चल रहे हैं। साथ में जो रिसर्च अपने पतंजलि अनुसंधान केंद्र, उसमें भी अलग-अलग जो लेबोरेटरी सिस्टम है माइक्रोबायोलॉजी स्तर पर कि कैसे हम जो इनहेल करते हैं तो उस इनहेल के माध्यम से जो बैक्टीरिया हैं उनकी मात्रा कैसे घट जाती है। तो ये अलग-अलग प्रयोग चल रहे हैं और साथ में व्यवहारिक रूप से ये कार्य चल रहे हैं, जिसमें मैंने आपको या आप में से कई सुने होंगे कि एक मुंबई से हमने एक बहन को इसी प्रकार से यज्ञ के माध्यम से ठीक किए, एक दिव्या बहन कर कर जो बीएससी में पढ़ रही थी और उनको ब्रेन ट्यूमर हो गया और उस ब्रेन ट्यूमर को ठीक करने के लिए उनके जो माता-पिता हैं, जिससे कि ये आगे ना बढ़े, ये क्रिटिकल डिजीज़ ना बन जाए, इसके लिए जब प्राइवेट हॉस्पिटल में ये दिखाया गया तो पता चला कि ये बिना ऑपरेशन के ये ठीक नहीं हो सकती। तो माता-पिता चाहते थे कि किसी भी तरह से ये ठीक हो जाए, उसके लिए उन लोगों ने ऑपरेशन की अनुमति दी, लेकिन डॉक्टरों ने ये भी कहा कि हम ऑपरेशन तो कर रहे हैं लेकिन हो सकता है ये आ, कोमा में भी चली जाए। तो जैसे ही ये ऑपरेशन किए और वो बहन निश्चित रूप से वो कोमा में चली गई और ये करीब बहन तीन महीना तक ऐसे कोमा में रही और इसके पीछे करीब तीस लाख की खर्चा हो गई।
जब प्राइवेट हॉस्पिटल में ये इलाज नहीं हो पाया, डॉक्टरों ने ये कह दिया कि भाई अब इसका जो इलाज है अब घर में ही है, घर में ही इनकी सेवा करो। फिर इन लोगों ने इनकी जो माता पिता हैं वे आ, सरकारी हॉस्पिटल में लाए, वहाँ पर दिखाए, शायद डॉक्टरों ने हाथ उठा दिए कि ये अब हमारे हाथों में नहीं, अब इनकी सेवा अब घर में ही हो सकती है। तो चार महीना बेड में रहने के पश्चात घर में वैसे ही रखें और करीब तीन महीना के पश्चात कहीं से इनको ये पता चला कि यज्ञ से भी इस प्रकार से लाभ मिलता है। लेकिन जो यज्ञ कराने वाला अपना कार्यकर्ता था उनको ये पता नहीं था कि निश्चित रूप से ऐसे जो कोमा की स्थिति में पहुंच गए हो उनको भी हम वापस ला सकते हैं। एक ये विश्वास था कि भाई यज्ञ से वातावरण शुद्ध होता है, यज्ञ शास्त्रों में इसकी चर्चा आई है कि इसके धूम्रपान करने से अलग अलग रोगों में, बीमारियों में लाभ मिलता है। लेकिन इतने बड़े जो रोग हैं, इस रोग से निजात पा जाए ये असंभव था। लेकिन प्रतिदिन हवन करते रहे घर में, उनकी माता पिता भी इतना भी उनके पास सामर्थ्य नहीं था कि सामग्री भी खरीद पाए। तब जो कार्यकर्ता हमारे भाई नरसिंह भाई, उन्होंने सभी प्रकार से उनको अपने ओर से ये सामग्री उपलब्ध कराए और उनके घर में जा जाकर वो हवन करते थे। फिर करीब जब तीन महीना हुआ तो तीन महीने बाद उनके हाथों से, उंगलियों से ये जान प्रारंभ हुई, उनके शरीर में जो हलचल है, और धीरे धीरे करीब तीन महीना पश्चात उनके पूरे शरीर में ये एक्टिविटी चालू हो गए, हलचल प्रारंभ हो गया और आज वो बहन पूर्ण रूप से स्वस्थ है, अपने हाथ पैरों में वो चलती है। और आप देखे होंगे यहाँ पर भी उनको हम बुलाए थे, श्रद्धेय स्वामी जी ने उनको अपने आश्रय में उनको रह कर रख कर आशीर्वाद प्रदान किए। तो यज्ञ एक पूजा पद्धति भी है, साथ में एक चिकित्सा पद्धति भी है। केवल यज्ञ से भी बीमारियों में लाभ मिलता है, केवल योग से भी बीमारियों में लाभ मिलता है, लेकिन कुछ ऐसे रोग हैं, कुछ ऐसे डिसीज जो बहुत काल व्यतीत हो जाने के पश्चात उसमें ट्रीटमेंट में समय लगता है। लेकिन जब हम दोनों को मिला देते हैं, यज्ञ पूर्वक योग और यज्ञ को जब हम योग के साथ जोड़ देते हैं, तो उसका जो काल है, उसका जो समय है, वो बहुत ही कम रह जाता है। और ये हम प्रत्यक्ष रूप से देख रहे हैं पतंजलि संस्थान के जो नेचुरोपैथी सेंटर योगा ग्राम है वहाँ पर। तो यह एक अद्भुत चिकित्सा पद्धति है, एक ये ऋषि पद्धति है, दैवीय पद्धति है।
जिसके माध्यम से हम सभी प्रकार की बीमारियों को जीत सकते हैं। और एक और आपको मैं बताना चाहूँगा, ये अभी कुछ ही दिनों का ये बहुत बड़ा हमको इसमें रिजल्ट मिला जो स्किन की समस्या थी। एक भाई जो नोएडा से उनको सोराइसिस पूरे शरीर में उनकी स्थिति ऐसी थी कि आप उसको देख भी नहीं पाएंगे, ऐसे उनके पूरे शरीर में ये बीमारी फैल गई थी। लेकिन पंद्रह दिन वो ऐसे लगातार धूम स्नान लेते रहें, जैसे स्टीम दिया जाता है वैसे ही हम उनको धूम स्नान आधा घंटा बिठाते थे उसमें हम 50-50 प्रतिशत तिल तेल और घी मिश्रित कर कर चर्मिष्टि हमने मिलाकर उनको दिए। तो आज उनके शरीर में जो स्किन की समस्या थी वो पूर्ण रूप से वो सूख गई है। धीरे धीरे उनकी जो बीमारी हुआ अब पूर्ण रूप से छट गई है। उनके शरीर में एक नयापन, त्वचा में एक नई जान आ गई है। तो इसका परिणाम तो है, साथ ही एक आध्यात्मिक लाभ भी है कि जब हम इसको करते हैं, जैसे मैंने कहा कि रोगियों के लिए यज्ञ एक साधन है, लेकिन जो योगी है, जो निरोगी, उनके लिए एक साधना पद्धति है। जिनको साधना करनी हो, जिनको अपने मन को और पूर्ण रूप से निश्चल करना हो, तो वो प्रतिदिन ऐसे हवन करे, उसी में बैठ कर लंबा लंबा श्वास यदि भरते हैं तो तुरंत उनका जो मन है वो रुक जाता है। जो श्रीमद् भगवत गीता में धनुर्धर कुंती पुत्र अर्जुन को जब ये समझ नहीं आता तो कहता है कि चंचलम ही मना कृष्ण प्रमाथि बलवत दृढ़म तस्याम निग्रहम मन्ये वायुरीव सुदुष्करम, कि हे श्री कृष्ण, यह जो मन है बहुत ही चंचल, इसको रोक पाना वैसे ही जैसे वायु का तेज वेग हो, आंधी तूफान हो, उसको रोक पाना एक मनुष्य के सामर्थ्य से बाहर होता है, वैसा ही यह मन भी है। तब भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि असंशय महाबाहो मनोनिग्रहम चलम अभ्यासे न तो कौन्तेय वैराग्य न च गृह्यते। हे कुंती पुत्र, मैं समझता हूँ, भली भांति मुझे ये ज्ञात है कि मन बहुत ही चंचल है, लेकिन इसको अभ्यास और वैराग्य के माध्यम से इसको हम रोक सकते हैं, इसको हम अपने अनुसार चला सकते हैं। जैसे आप रस्सी को देखते हैं, रज्जू को जब कुएं से पानी निकाला जाता है तो रस्सी के अंदर इतना सामर्थ्य नहीं कि वो पत्थर को काट पाए, लेकिन धीरे धीरे कई महीनों के पश्चात, कई वर्षों के पश्चात उस पत्थर में रेखा बन जाती है, वो रस्सी उसको काटने में समर्थ हो जाती है। वैसा ही अभ्यास और वैराग्य के माध्यम से हम अपने इस गतिशील मन को हम रोक सकते हैं। और ये सामर्थ्य, जैसे योग में हम योग करते हैं, प्राणायाम करते हैं, तो योगश्चित्त वृत्ति निरोधा कहा कि योग का प्रथम जो लाभ है वो मन के गलत वृत्तियों का, अशुभ विचारों का निरोध करना है। वैसे ही जब हम यज्ञ करते हैं तो प्रथम प्रथम दृष्टिया ही जो मन में उठ रहे जो गलत विचार, अशुभ विचार, वो रुक जाते हैं, वो निरुद्ध हो जाते हैं।
तो इस प्रकार से हम प्रतिदिन हवन करें, यज्ञ करें और ऐसे धुनी तैयार कर लें। यदि आप हवन भी नहीं कर पाते हैं प्रतिदिन तो आप अंगारे बना लें। आम है, बड़ है, पीपल है, गुलर की लकड़ी है, समी है, खदीर है, प्लक्ष है, पाकर है, या फिर इस प्रकार से गोमय समिधा है, काउडंग स्टिक, गोबर की, या ये गुग्गल है। तो ऐसे अंगारे बना लीजिए और अपने घर में चारों ओर आप घुमा दें तो आप अपने घर को प्रतिदिन आप चिकित्सालय बनाते हैं, अपने घर को आप देवालय बनाते हैं। बशर्ते आवश्यक है कि हम औषधियों के जो लाभ है उसको समझें और उसके लिए आप सभी जुड़े हुए हैं। एक श्लोक आता है कि अमंत्रम अक्षयम नास्ति नास्ति मूलम अनौषधम अयोग्य पुरुषो नास्ति योजकस्तत्र दुर्लभ कहा कि संसार में ऐसे कोई भी शब्द नहीं जिससे मंत्र ना बनता हो और ऐसे कोई घास।